नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एसबीआई के नए फीचर जो लॉन्च किया गया है, क्यूआर कोड जो कैश विड्रॉल है दोस्तों, जो न्यू फैसिलिटी आपको यहाँ पे दी जा रही है दोस्तों, उसके बारे में हम आपको यहाँ पे पूरा बताने जा रहे हैं डिटेल में। तो दोस्तों, सबसे पहले आपने YONO S B I lite mobile app को यदि आपने अपडेट नहीं किया है तो दोस्तों इस एप्लीकेशन को अपडेट कर लीजिएगा, इसमें नया फीचर है। और दोस्तों इसको किस प्रकार से आपको यहाँ पे काम करना है, योनो कैश के यहाँ पे जो दोस्तों साथ में इसको जो यूज़ किया जा रहा है। तो दोस्तों सबसे पहले इसको एप्लीकेशन को आपको अपडेट कर लेना है, अपडेट नहीं किया है तो अपडेट करने के बाद में इसको सिंपली आपको यहाँ पे ओपन करना है। तो दोस्तों जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को यहाँ पे ओपन करते हो, इस एप्लीकेशन में आप यहाँ पे अपना जो भी यूज़र आईडी और पासवर्ड से एंटर करते हो, उसके बाद में आपको यहाँ पे ऊपर ही ऊपर यहाँ पे आपको इस फैसिलिटी का जो ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो दोस्तों मैं इसके अंतर्गत सिंपली यहाँ पे मेरा डाल देता हूँ। तो दोस्तों इसमें मैंने लॉगिन कर लिया है और दोस्तों आप यहाँ पे ऊपर में देख रहे होंगे कि एक तो योनो कैश विड्रॉल लिखा हुआ है और दोस्तों आपको यहाँ पे एक Q R code cash withdrawal यानी योनो कैश आपको दोस्तों यहाँ पे पहले आपको देखने को मिलता था और दोस्तों अब यहाँ पे के Q R code cash withdrawal है जो आपको एक नया जो फैसिलिटी लॉन्च किया गया है एस बी I की तरफ से दोस्तों। तो दोस्तों इसके अंतर्गत आपको यहाँ पे ऊपर में ये फंक्शंस आपको यहाँ पे दे दिए हैं, जो यूपीआई ट्रांसफ़र है, क्विक ट्रांसफ़र एंड डोनेशन है, जो आपको यहाँ पे ऊपर में सबसे पहले आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों योनो कैश तो आप समझते होंगे कि आप पहले जाते थे एटीएम पे और यहाँ यानी बिना एटीएम कार्ड के आप जो है एटीएम मशीन से पैसे निकाल सकते थे, एक ओटीपी के माध्यम से पिन आते थे अपने मोबाइल में उस पिन के माध्यम से। तो दोस्तों क्यूआर कोड जो कैश विड्रॉल है इसके माध्यम से दोस्तों आपको आप किस प्रकार से कैश निकाल पाएंगे, इसके लिए दोस्तों वही योनो कैश के जैसा ही थोड़ा सा सिस्टम है दोस्तों। इसके अंतर्गत आपको यहाँ पे एटीएम मशीन पे जाना है और दोस्तों आप एटीएम मशीन पे जाने के बाद में आप या वहाँ पे योनो कैश जैसे ही सेलेक्ट करते हो तो दोस्तों आपको यहाँ पे दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, एक योनो कैश विड्रॉल, एक क्यूआर कैश विड्रॉल। तो दोस्तों अगर आप क्यूआर से अगर पैसे निकालना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्यूआर कोड जो क्यूआर के वो क्यूआर कोड पे आपको वहाँ पे क्लिक करना है। तो दोस्तों आपको वहाँ पे एटीएम मशीन पे एक क्यूआर कोड आपको यहाँ पे शो कर दिया जाएगा। तो दोस्तों उस क्यूआर कोड को शो करने के बाद में आपके मोबाइल में जो ये क्यूआर कोड ये कैश विड्रॉल जो आपको यहाँ पे दर्शाया गया है यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हो आपका क्यूआर कोड है वो आपको शो कर देगा, यानी आप इस क्यूआर कोड से एटीएम मशीन वाले को यहाँ पे क्यूआर कोड को स्कैन करोगे तो दोस्तों सक्सेसफुली आपका स्कैन हो जाएगा। और दोस्तों उसको स्कैन करने के बाद में आप इसमें अमाउंट लगाना है कि आप कितना विड्रॉल करना चाहते हैं। तो दोस्तों जैसे ही आप अमाउंट लगा के और कंफर्म पे वहाँ पे मशीन में क्लिक करोगे तो दोस्तों आपका जो कैश विड्रॉल है वो दोस्तों सक्सेसफुली हो जाएगा, यानी एटीएम मशीन से आपका कैश है वो बाहर आ जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार आप सिंपल तरीके से आप योनो कैश यूज़ करते थे, तो अब दोस्तों आप क्यूआर कोड के माध्यम से फ़ोन से एटीएम मशीन में क्यूआर स्कैन करके और इजीली आप जो है कैश विड्रॉ कर सकते हैं एटीएम मशीन के द्वारा। यानी आपको यहाँ पे किसी भी डेबिट कार्ड अथवा एटीएम कार्ड की यहाँ पे आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगा और आप सिंपली पैसे निकाल सकते हैं। तो दोस्तों ये है एसबीआई का QR cash withdrawal system, या जो अभी न्यूली लॉन्च किया गया है। दोस्तों जो आपको पता है दोस्तों एसबीआई नए नए जो फीचर्स है वो लॉन्च करती रहती है। और दोस्तों ये है जो योनो लाइट एसबीआई में लॉन्च किया गया है, योनो योनो कैश और योनो जो क्यूआर cash withdrawal, ये दोनों दोस्तों इसके अंतर्गत आप सिंपली इसे यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से आप क्यूआर cash withdrawal का जो है आप इजीली लाभ ले सकते हैं। और दोस्तों यदि आपके पास एटीएम डेबिट कार्ड आप साथ में नहीं रखते हैं तो दोस्तों आप अपने फ़ोन से अब इजीली आप पेमेंट विड्रॉ कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा और दोस्तों चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।